अव्यय, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक शब्द। संबंध बोधक। बच्चों, अभी आपने क्रिया विशेषण शब्दों का अध्ययन किया। इनके अध्ययन के समय आपने जाना कि क्रिया विशेषण शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं। क्रिया विशेषण शब्दों को पढ़ने के बाद अब आप संबंध बोधक शब्दों को पढ़ेंगे। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि sambandbodhak शब्द किन्हें कहते हैं? नहीं जानते? कोई बात नहीं, मैं आपको बताती हूँ कि sambandbodhak शब्द किन्हें कहते हैं। किंतु आप पहले इन शब्दों को पढ़िए तथा उनमें प्रयुक्त रंगीन शब्दों पर ध्यान दीजिए। राजा के पीछे उसके सैनिक जा रहे हैं। पेड़ के ऊपर बंदर है। घर के बाहर कोई खड़ा है। सोफा घर के अंदर रखो। बच्चों, इन वाक्यों को पढ़ने से पता चलता है कि पहले वाक्य में प्रयुक्त शब्द के पीछे संज्ञा शब्द राजा के साथ आकर उसका संबंध सैनिक आदि दूसरे शब्दों को प्रकट करता है। राजा के पीछे कौन है? उसके सैनिक। दूसरे वाक्य में के ऊपर शब्द संज्ञा शब्द पेड़ के साथ आकर उसका संबंध बंदर आदि अन्य शब्दों के साथ प्रकट कर रहा है। पेड़ के ऊपर कौन है? बंदर। बंदर कहाँ है? पेड़ के ऊपर। इसके बाद तीसरे वाक्य में के बाहर शब्द संज्ञा शब्द घर के साथ आकर कोई आदि शब्दों के साथ संबंध प्रकट कर रहा है। जैसे घर के बाहर कौन खड़ा है? कोई। इसी प्रकार चौथे वाक्य में के अंदर शब्द संज्ञा शब्द घर के साथ आकर सोफा आदि अन्य शब्दों के साथ संबंध प्रकट कर रहा है। जैसे घर के अंदर क्या रखो? सोफा। सोफा कहाँ रखो? घर के अंदर। तो बच्चों, इस प्रकार से प्रयोग किए जाने वाले इन शब्दों को sambandbodhak शब्द कहते हैं। sambandbodhak शब्दों के इन उदाहरणों को पढ़ते हैं। माया के पीछे शिखा बैठी है। विभा और शोभा की अपेक्षा आभा समझदार है। पेड़ के नीचे यात्री बैठा है। मां के समान बेटी भी सुंदर है। सूर्य की ओर मत देखो। सोमदत्त के सिवाय कोई भी मेरी पुस्तकें नहीं उठाएगा। इन वाक्यों में के पीछे, की अपेक्षा, के नीचे, के समान, की ओर, के सिवाय अव्यय शब्द sambandbodhak शब्द हैं। दूसरा, समुच्चय बोधक।
बच्चों, संबंध बोधक शब्दों को पढ़ने के बाद अब हम समुच्चय बोधक शब्दों के बारे में पढ़ेंगे। क्या आपको मालूम है कि समुच्चय बोधक शब्द किन्हें कहते हैं? मैं आपको बताती हूँ कि समुच्चय बोधक शब्द किन्हें कहते हैं। किंतु पहले आप इन वाक्यों को पढ़िए तथा रंगीन छपे शब्दों पर ध्यान दीजिए। राम और श्याम गेंद खेलते हैं। मैं तो आऊँगा, किंतु शेखर नहीं आएगा। तुम कुर्ता सिलाओ या कमीज, मुझे क्या? अर्जुन नहीं, बल्कि श्री कृष्ण चक्र रखते थे। शिखा ने कहा कि मैं तो खीर खाऊँगी। बच्चों, इन वाक्यों में से पहले वाक्य में और शब्द राम और श्याम दो संज्ञा शब्दों को जोड़ता है। दूसरे वाक्य में किंतु शब्द मैं तो आऊँगा तथा शेखर नहीं आएगा, इन दो वाक्यों को जोड़ता है। तीसरे वाक्य में या तुम कुर्ता सिलाओ तथा कमीज सिलाओ, मुझे क्या, इन दो वाक्यों को जोड़ता है। चौथे वाक्य में बल्कि शब्द अर्जुन नहीं और श्री कृष्ण चक्र रखते थे, इन दो वाक्यों को जोड़ता है। इसी प्रकार पाँचवें वाक्य में की शब्द शिखा ने कहा तथा मैं तो खीर खाऊँगी, इन दो वाक्यों को जोड़ता है। ये शब्द समुच्चय बोधक शब्द कहलाते हैं। बच्चों, अब आप समझ गए होंगे कि जो शब्द दो शब्दों, वाक्यों या वाक्यांशों को जोड़ते हैं, उन्हें समुच्चय बोधक शब्द कहते हैं। समुच्चय बोधक के भेद। बच्चों, समुच्चय बोधक के दो भेद हैं। समानाधिकरण समुच्चय बोधक, व्यधिकरण समुच्चय बोधक। पहला, समानाधिकरण समुच्चय बोधक। बच्चों, जो समुच्चय बोधक शब्द दो समान शब्दों, वाक्यांशों और वाक्यों को जोड़ते हैं, उन्हें समानाधिकरण समुच्चय बोधक शब्द कहते हैं। जैसे, मैं खेल रहा था परंतु मेरा भाई सो रहा था। इस वाक्य में परंतु समुच्चय बोधक शब्द मैं खेल रहा था और मेरा भाई सो रहा था, इन दो समान वाक्यों को जोड़ता है। अतः ये एक समानाधिकरण समुच्चय बोधक शब्द है। एक अन्य उदाहरण देखिए। जल्दी से सारी चीजें ठीक कर दो, नहीं तो पिताजी डांटेंगे। इस वाक्य में नहीं तो समुच्चय बोधक जल्दी से सारी चीजें ठीक कर दो और पिताजी डांटेंगे, इन दो वाक्यों को जोड़ता है। अतः ये समानाधिकरण समुच्चय बोधक शब्द है। समानाधिकरण समुच्चय बोधक शब्द निम्नलिखित हैं: और, एवं, तथा, या, अथवा, अन्यथा, बल्कि, परंतु, लेकिन, मगर, अतः, इसलिए आदि।
व्यधिकरण समुच्चय बोधक। बच्चों, जो समुच्चय बोधक शब्द एक मुख्य और एक आश्रित उपवाक्य को जोड़ता है, उसे व्यधिकरण समुच्चय बोधक शब्द कहते हैं। जैसे, हरि को पुलिस ने पकड़ा क्योंकि उसने चोरी की थी। इस वाक्य में क्योंकि समुच्चय बोधक हरि को पुलिस ने पकड़ा, इस मुख्य उपवाक्य तथा उसने चोरी की थी इस आश्रित उपवाक्य को जोड़ता है। अतः क्योंकि व्यधिकरण समुच्चय बोधक शब्द है। एक अन्य उदाहरण भी देखिए। जल्दी चलो, कहीं पढ़ाई शुरू ना हो जाए। इस वाक्य में कहीं समुच्चय बोधक शब्द जल्दी चलो, इस मुख्य उपवाक्य तथा पढ़ाई शुरू न हो जाए, इस आश्रित उपवाक्य को जोड़ रहा है। अतः कहीं व्यधिकरण समुच्चय बोधक शब्द है। तीसरा, विस्मयादि बोधक शब्द। बच्चों, समुच्चय बोधक पढ़ने के बाद अब हम विस्मयादि बोधक का अध्ययन करेंगे। क्या आपको मालूम है कि विस्मयादि बोधक किन्हें कहते हैं तथा ये क्या काम करते हैं? नहीं मालूम? कोई बात नहीं। विस्मयादि बोधक के बारे में मैं आपको बताऊँगी। आप पहले इन वाक्यों को पढ़िए। आहा, गरम गरम पकौड़ी। छी, यहाँ कितनी गंदगी पड़ी है। सावधान, आगे सांप है। खुश रहो, ईश्वर तुम्हें सदा सुखी रखे। हाय, बेचारे को कितना पीटा। अरे वाह, तुम तो चित्रकारी कर लेते हो। बच्चों, इन वाक्यों में आहा, छी, सावधान, खुश रहो, हाय तथा अरे वाह शब्द विस्मय का बोध कराते हैं, क्योंकि वाक्यों को पढ़ने से पता चलता है कि आहा शब्द प्रसन्नता को, छी शब्द घृणा को, सावधान शब्द खतरे को, खुश रहो शब्द आशीर्वाद को, हाय शब्द पीड़ा को यानी कष्ट को तथा अरे वाह शब्द विस्मय यानी आश्चर्य को प्रकट करता है। अतः ये शब्द विस्मय बोधक शब्द हैं। अच्छा बच्चों, अब आप इन वाक्यों को पढ़कर बताइए कि रेखांकित शब्द विस्मय बोधक शब्द हैं या नहीं। शाबाश, इसी तरह पहला स्थान पाते रहो। अरे दीपू, तुम आ गए। उफ, गर्मी से बुरा हाल है। हटो, आगे से सांड आ रहा है। इन वाक्यों में शाबाश, अरे, उफ तथा हटो विस्मयादि बोधक शब्द हैं, क्योंकि शाबाश शब्द से प्रशंसा एवं हर्ष, अरे शब्द से आश्चर्य, उफ शब्द से पीड़ा तथा हटो शब्द से चेतावनी का भाव प्रकट हो रहा है।
अब आप समझ गए होंगे कि जिन शब्दों के द्वारा आश्चर्य, हर्ष, शोक, भय तथा घृणा आदि का भाव प्रकट होता है, उन्हें विस्मयादि बोधक शब्द कहते हैं। बच्चों, विस्मयादि बोधक शब्दों का प्रयोग वाक्य के आरंभ में होता है तथा इन शब्दों के आगे विस्मयादि बोधक चिन्ह लगाया जाता है। आपकी सहायता एवं ज्ञानवर्धन के लिए कुछ विस्मयादि बोधक भाव एवं उनको प्रकट करने वाले शब्द दिए गए हैं, इन्हें पढ़िए। विस्मयादि बोधक भाव और शब्द। विस्मयादि बोधक भाव, विस्मयादि बोधक शब्द। विस्मय, आश्चर्य, हैं, अरी, अरे आदि। प्रशंसा, हर्ष, आहा, ओहो, वाह, शाबाश आदि। संबोधन, अजी, ओजी, अबे, ओए आदि। पीड़ा, शोक, लज्जा, आह, ओह, उफ, हाय आदि। चेतावनी, सावधान, खबरदार आदि। क्रोध, अरे, खामोश, चुप आदि। आशीर्वाद, जीते रहो, दीर्घायु हो, खुश रहो आदि। स्वीकृति, अच्छा, हाँ, ठीक आदि। भय, बाप रे बाप, हाय, ओह आदि। घृणा, तिरस्कार, छी, धिक, हट, चलो आदि। बच्चों, अब आपने विस्मयादि बोधक शब्दों को बहुत अच्छी तरह समझ लिया है।